हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने channel S R S I C Barabanki में। और कल आपकी मुलाकात हुई थी पंकज शुक्ला सर से, जिन्होंने केमिस्ट्री का बहुत ही बेहतरीन लेक्चर आपको दिया था और प्री बोर्ड का जो फर्स्ट टेंथ का जो प्री बोर्ड का फर्स्ट पेपर है वो उन्होंने सॉल्व कराया था केमिस्ट्री का, उन्होंने ऑप्शनल करवा दिए थे। उसके बाद का लेक्चर जो है वो भी आपको मिल जाएगा। आज आपकी मुलाकात होने वाली है आपके favourite teacher doctor Rahman sir से, जो आपको बायोलॉजी पढ़ाते हैं और वर्षों से पढ़ा रहे हैं और आप लोगों के दिलों पे बिल्कुल छाए हुए हैं, क्योंकि उनके पढ़ाने का तरीका ही ऐसा है। और आज जो है वो ट्वेल्थ प्री बोर्ड जो आपका हुआ था उसका जो पहला पेपर हुआ था वो आपको सॉल्व कराएंगे। और बिल्कुल ही मेरी उनसे बात हुई है कि हाँ कि सर इस पेपर का लेवल कैसा है, क्या बच्चों को कितना फायदा होगा। तो उन्होंने कहा कि हाँ ये जो फर्स्ट प्री बोर्ड का पेपर है इससे बहुत सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड में भी बनने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। और हम लोग मिलते हैं डॉक्टर रहमान सर से और आगे की बात वो करेंगे। और आइए सर, रहमान सर आपका बहुत बहुत स्वागत है और आप बहुत ही अच्छे लग रहे हैं।
Thank you sir,
और सर आप बच्चों से बिल्कुल ही अपनी बातें कहिए और जो कुछ भी आपको समझ में नहीं आएगा बायोलॉजी में आप बिल्कुल कमेंट कीजिएगा और सर जो है नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में उसका जवाब देंगे।
thank you sir,
और आपके जाने माने सर हैं। और अब आप सर आप अपनी कमान संभालिए बायोलॉजी की, और ठीक है सर, और फिर आप दीजिए।
thank you sir. Good morning to all of you, good morning to all of you. प्यारे बच्चों, आज हम लोग बायोलॉजी का first pre board paper solve करेंगे। तो उससे पहले हम लोग ये देखेंगे कि जो हमारा इंटरमीडिएट बायोलॉजी का पेपर आता है उसका क्या पैटर्न रहता है। क्वेश्चन पेपर का पैटर्न पहले देख लिया है, फिर एक एक करके सारे क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। देखिए, इसमें पहला जो क्वेश्चन होता है वो M C Q multiple choice question होता है। इसमें फोर क्वेश्चन आते हैं, वन मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, टोटल चार नंबर आपको मिलते हैं। Second question definite answer type question होते हैं, पांच क्वेश्चन आते हैं टोटल और एक नंबर का एक क्वेश्चन होता है, तो इसमें आपको मिल जाएंगे पांच नंबर। इसी तरह से very short answer type question ये आते हैं फाइव, टू मार्क्स का एक क्वेश्चन होता है, तो टोटल टेन मार्क्स आपको मिलेंगे। Next short answer type question one, short answer type question two, short answer type question three, ये सब तीन तीन नंबर के थ्री मार्क्स का एक क्वेश्चन है और इसमें एक में फोर क्वेश्चन होंगे।
तो यहाँ ट्वेल्व मार्क्स, यहाँ भी ट्वेल्व, यहाँ भी ट्वेल्व, तो इस तरह से। फिर लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, ये आते हैं three question, seven eight nine, और एक क्वेश्चन फाइव मार्क्स का होता है। यहाँ पर लेकिन एक अच्छी बात यह है कि यहाँ पर ऑप्शन में क्वेश्चन आते हैं, यानी दो क्वेश्चन आएंगे उसमें से एक करना रहेगा आपको। तो यहाँ रिलैक्सेशन है, बाकी कहीं रिलैक्सेशन नहीं है, सारे क्वेश्चन आपको करना है। तो इस तरह से टोटल सेवेंटी मार्क्स का पेपर बनता है, सेवेंटी मार्क्स। ये थ्योरी पैटर्न है। और बाकी आप जानते हैं कि प्रैक्टिकल में आपको थर्टी मार्क्स का प्रैक्टिकल होता है। तो इस तरह से ये टोटल हंड्रेड मार्क्स का बायोलॉजी का पेपर हो जाता है। तो ये बोर्ड का पैटर्न है, इसी पैटर्न पे आपका एग्जाम लिया जाएगा। तो इसको आप अच्छे से समझ लीजिए, देख लीजिए। और प्री बोर्ड जो एग्जाम हुआ था अभी आपके कॉलेज में, वो भी इसी पैटर्न पे हुआ था। अंडरस्टैंड? चलिए अब हम लोग आते हैं बायोलॉजी पेपर पे। ये हमारे हाथ में प्री बोर्ड का फर्स्ट पेपर है ये बायोलॉजी का। इसमें एम सी क्यू क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है, use the genetic engineering in which field. Use the genetic engineering in which field. इसका मतलब ये हुआ कि जेनेटिक इंजीनियरिंग किस फील्ड से संबंधित है या उसका उपयोग कौन सी फील्ड में किया जाता है। इसके चार ऑप्शन है, in agriculture, in medicine, next one in vaccine formation, और लास्ट है ऑल ऑफ these. Question आपको क्या कहा जा रहा है कि जेनेटिक इंजीनियरिंग का यूज कहाँ होता है, कौन सी फील्ड में होता है। तो आप चूंकि जानते हैं जेनेटिक इंजीनियरिंग ये बायोटेक्नोलॉजी की एक सब ब्रांच है और इसका उपयोग एग्रीकल्चर में भी होता है। बहुत सारी क्रॉप बनाई जाती है इसकी मदद से, नए नए वैरायटीज बनाई जा रही हैं जिनको आप बी टी कॉटन क्रॉप के नाम से भी जानते हैं। मेडिसिन भी बहुत सारी बनाई जा रही है, एंटीबायोटिक्स बनाई गई हैं, वैक्सीन का फॉर्मेशन भी होता है। तो ओवरऑल इसका ऑप्शन सही आंसर है all of these, right answer. Second question है प्लासेंटा is found in, कि प्लासेंटा कहां पाया जाता है, right. Placenta, placenta is found in. अब चूंकि प्लासेंटा का नाम जूलॉजी में भी अलग से आता है और बॉटनी में अलग पूछा जाता है। अब यहां देखना है कि प्लासेंटा में ऑप्शन कौन से दिए हैं। पहला है pollen grain, pollen grain, second आपका है ओव्यूल, थर्ड एंडोस्पर्म और नेक्स्ट वन है ऑल ऑफ these. Question क्या कह रहा है कि placenta is found in, placenta कहाँ पाया जा रहा है। तो आप जानते हैं कि फ्लावर में फोर पार्ट होते हैं जनरली, काइलिक्स, कोरोला, एंडोशियम और गाइनोशियम। ये फोर पार्ट से मिलकर फ्लावर बना होता है, जिनमें ये चारों पार्ट पाए जाते हैं उसको कंप्लीट फ्लावर बोलते हैं, कंप्लीट फ्लावर। जब गाइनोशियम का आप स्ट्रक्चर बनाते हैं इसमें तो कुछ इस तरह से बनता है गाइनोशियम का स्ट्रक्चर जी। इसको आप स्टिग्मा बोलते हैं, बाइफिड स्टिग्मा, बाइफर्केशन होता है इस तरह से, तो बाइफिड स्टिग्मा ये इसलिए इस तरह से होता है ताकि ये पॉलन ग्रेन को आसानी से रिसीव कर सकें। और ये स्टाइल लॉन्ग पार्ट, और ये जो स्वॉलन स्ट्रक्चर है, बेसल पार्ट है जो सबसे नीचे की तरफ पाया जा रहा है, इसको ओवरी बोलते हैं, ओवरी। इस ओवरी वाले भाग से लगे होते हैं बहुत सारे ओव्यूल, बहुत सारे लगे होते हैं ओव्यूल, ओव्यूल। जब इसका टी एस करते हैं तो आपको इस तरह से एक स्ट्रक्चर दिखाई देगा कि ये ओवरी वाल है और ओवरी वाल से इस तरह से ये लगे हुए हैं ओव्यूल। अलग अलग अरेंजमेंट इनका होता है अलग अलग प्लांट में। तो जिस स्ट्रक्चर से ये ओव्यूल ओवरी वाल से अटैच होते हैं उसको बोलते हैं प्लासेंटा, प्लासेंटा। ये ओव्यूल है, और ये ओवरी वाल है, ओवरी वाल। तो ओव्यूल ओवरी वाल से प्लासेंटा के द्वारा अटैच रहते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि ऑप्शन में आप देखेंगे कि placenta is found in that is ovule, ये राइट आंसर है इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूनिट ऑफ हेरिडिटी, कि हेरिडिटी की यूनिट क्या है। Unit of heredity, unit of heredity, heredity की यूनिट क्या है? इसमें भी चार ऑप्शन है, genotype, phenotype, next one gene और लास्ट वन है क्रोमोसोम। इन चारों में से हेरिडिटी की यूनिट क्या है ये आपको बताना है। तो आप जानते हैं कि जीनोटाइप जेनेटिक मेकअप को कहते हैं, जेनेटिक कॉन्स्टिट्यूशन जो होता है, यानी कोई भी ऑर्गेनिज्म किस चीज से बना है, कौन कौन से जीन से, तो वो उसका जीनोटाइप कहलाता है। जैसे कि कैपिटल आर स्मॉल are, तो इसमें कैपिटल आर अलग स्मॉल are अलग, ये इसका जेनेटिक मेकअप है। फिनोटाइप क्या होता है? मेंडल लॉ में आपने पढ़ा होगा कि फिनोटाइप का मतलब होता है एक्सटर्नल अपीयरेंस, कि कैसा दिखता है, बाहरी बनावट क्या है, एक्सटर्नल अपीयरेंस को रिप्रेजेंट करता है फिनोटाइप। जीन, जीन के बारे में आपने पढ़ रखा होगा कि जीन क्रोमोसोम के ऊपर अरेंज होते हैं। इस तरह से क्रोमोसोम के ऊपर बीडेड लाइक स्ट्रक्चर, मोती की तरह कुछ स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जिनको आप जीन का नाम देते हैं, जीन। और जीन ही एक ऐसा स्ट्रक्चर है जो करेक्टर्स को एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ले जाते हैं। जीन यानी हर एक जितने भी करेक्टर आपकी बॉडी के अंदर पाए जाते हैं उनको कंट्रोल जीन करता है, तो जीन ही उनको कैरी करता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में। तो यहाँ पर आपका unit of heredity gene is the right answer. Next one है fungus filament of lichens get their nutrition from, कि फंगस लाइकेन में जो फंगस फिलामेंट होता है वो अपना न्यूट्रिशन किससे ऑब्टेन करता है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कंपटीशन में तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है।
Fungus filament of lichens get their nutrition, एक एक पॉइंट पर ध्यान दीजिएगा, फ्रॉम फर्स्ट ऑप्शन है air, second option algae, third option है ऑर्गेनिक मैटर ऑफ सॉइल और लास्ट वन है नन ऑफ these. बहुत अच्छा क्वेश्चन है। फंगस फिलामेंट, ध्यान दीजिएगा, fungus filament of lichen, lichen में जो फंगस फिलामेंट है वो अपना न्यूट्रिशन किससे ऑब्टेन करता है? एयर से, एल्गी से, ऑर्गेनिक मैटर ऑफ सॉइल से या नन ऑफ these से। तो सबसे पहले आप लाइकेन जानिए कि लाइकेन क्या होता है। लाइकेन के बारे में आप पढ़ चुके हैं कि लाइकेन एक कंपोजिट प्लांट है। फर्स्ट ईयर में लाइकेन बहुत डिटेल से दिया है। कंपोजिट प्लांट, कंपोजिट प्लांट का मतलब यह है कि ये दो प्लांट का कॉम्बिनेशन है, दो प्लांट से मिलकर बना है, एक तरफ एल्गी और दूसरी तरफ फंजाई। तो दो पार्टनर से मिलकर बना है। एल्गी इस तरह से बीच में रहता है सेंटर पे, और फंगस इसको चारों तरफ से सराउंड करता है, ये इस तरह से ये बन गया लाइकेन। जो एल्गल कंपोनेंट होता है, एल्गल कंपोनेंट इसको फाइकोबियोंट कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, फाइकोबियोंट। और जो फंगल कंपोनेंट होता है, फंगल कंपोनेंट इसको आप माइकोबियोंट कहते हैं। तो फाइकोबियोंट और माइकोबियोंट मिलके बनाते हैं लाइकेन। और ये सिम्बायोसिस का एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। सिम्बायोसिस का फिनोमेना शो करते हैं ये, क्योंकि इसमें दोनों पार्टनर्स का लाभ होता है, दोनों पार्टनर्स का फायदा होता है, बेनिफिट होता है, किसी का कोई नुकसान नहीं है। कैसे? फंगल कंपोनेंट जो होता है वो प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है एल्गल कंपोनेंट के लिए, और एल्गल कंपोनेंट बदले में इसको फोटोसिंथेसिस करके न्यूट्रिशन देता है।
क्लियर? तो यहीं पर आपका आंसर मिल गया। Fungus filament of lichen get their nutrition that is algal component, algae से ऑब्टेन करता है, राइट। तो इस तरह से आपके फोर एम सी क्यू कंप्लीट हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू है, what is acid rain, explain in brief. What is acid rain, ये पहला क्वेश्चन है, what is acid rain, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एसिड रेन। कंपटीशन में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। ये एक नंबर में इसमें दिया गया है, एक नंबर का क्वेश्चन है, what is acid rain. Rain का मतलब वर्षा होती है, बारिश, और एसिड का मतलब एसिड आप जानते हैं, अम्ल जिसको कहते हैं, यानी अम्ल वर्षा, ऐसी बारिश जिसमें अम्ल पाए जाते हैं उसको कहेंगे एसिड रेन। तो यहां से क्वेश्चन, ये कंपटीशन में और भी यहां से क्वेश्चन आते हैं कि कौन सा एसिड पाया जाता है, तो इसमें आप बोलते हैं कि H two S O four sulphuric acid और H N O three nitric acid, दो एसिड पाए जाते हैं। ऐसी बारिश, ऐसी वर्षा जिसमें अम्ल पाए जाते हैं, और कौन से अम्ल? Sulphuric acid and nitric acid. तो ऐसी बारिश को बोलेंगे एसिड रेन, जिसमें दो अम्ल का समावेश हो। कैसे बनते हैं? सल्फर डाइऑक्साइड गैस, ये फॉसिल फ्यूल के बर्निंग से ये गैस इमिट होती है। फॉसिल फ्यूल जब बर्न करते हैं तो एस ओ टू एनवायरनमेंट में रिलीज होती है, ये एनवायरनमेंट है, और यहां पर ये वाटर के साथ रिएक्शन करके बनाती है एस ओ थ्री, और फिर वाटर के साथ रिएक्शन करके ये बनाएगी H two S O four. इस तरह से ये सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है। तो एसिड रेन में ऐसी वर्षा, ऐसी रेन जिसमें अम्लों का समावेश हो, एसिड पाए जाते हैं, उनको बोलेंगे एसिड रेन। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, write the importance of national park.
सेकंड क्वेश्चन है, write the importance of national park. One marks का क्वेश्चन है कि नेशनल पार्क का महत्व क्या है, क्या इंपॉर्टेंस है इसकी। तो आप जानते हैं नेशनल पार्क एक ऐसी प्लेस होती है जिसको गवर्नमेंट मेंटेन करती है, सरकार की तरफ से मेंटेन की जाती है। It maintain by government. और इसका महत्व क्या होता है? ये conservation, it help in it help in conservation of wild life. Wild life के कंजर्वेशन में इसका योगदान है। वाइल्ड लाइफ का मतलब ये हुआ कि एनिमल एंड प्लांट दोनों को कंजर्व करने में ये मदद करता है national park. And human activities, किसी भी प्रकार की human activities are strictly prohibited. किसी भी प्रकार की ह्यूमन एक्टिविटीज इसमें दखल नहीं दे सकती हैं। तो वाइल्ड लाइफ के प्रिजर्वेशन या कंजर्वेशन के लिए नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, draw well labelled diagram of human sperm. Draw a well labelled diagram of human sperm. ये सेकंड क्वेश्चन है। तो आपने बहुत बार डायग्राम इसका बनाया होगा ह्यूमन स्पर्म का, इस तरह से इसका कुछ डायग्राम बनता है। ये लंबी सी टेल होती है, ये इसका इंटीरियर पार्ट होता है। यहां से कंपटीशन में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो इंटीरियर पार्ट ऑफ स्पर्म है इसको क्या बोलते हैं, तो इसको बोलते हैं एक्रोसोम। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, acrosome is the anterior part of sperm. और एक्रोसोम के अंदर कुछ एंजाइम पाए जाते हैं, उनको न्यूक्लिएज या डाइजेस्टिव एंजाइम बोलते हैं।
डाइजेस्टिव एंजाइम। और इनका फंक्शन ये होता है कि जब ये एक सेल के अंदर पेनिट्रेट करते हैं तो एक सेल की वॉल को ये डिसॉल्व करते हैं। जैसे ये एक सेल है और यहाँ पर ये इस तरह से पेनिट्रेशन के टाइम ये एक सेल की यही एंजाइम एक सेल की वॉल को डिसॉल्व करते हैं, तब स्पर्म का जो ऊपर वाला हिस्सा है, हेड वाला पोर्शन, ये अंदर जाता है, न्यूक्लियस इसका, है ना। टेल तो बाहर रह जाती है, हेड वाला पोर्शन जाता है। हेड वाले पोर्शन में खास करके ये न्यूक्लियस है, ये फ्यूज करता है। तो यहां से ये पता चला कि जो स्पर्म होता है उसके बेसिकली थ्री पार्ट होते हैं, हेड और ये मिडिल पीस है, मिडिल पीस। तो जब भी आप डायग्राम इसका बनाएंगे ध्यान रखेंगे, हेड, मिडिल पीस और ये एक टेल। किसी किसी बुक में यहाँ पर एक भाग दिखाते हैं नेक, तो याद रहेगा तो ये भी आप लिख दीजिएगा कि नेक होता है। एक चीज और, मिडिल पीस में इस तरह से ये माइटोकॉन्ड्रिया इसमें पाई जाती है स्पाइरल वे में, ये माइटोकॉन्ड्रिया है, माइटोकॉन्ड्रिया है, स्पाइरली अरेंज है, थोड़ा सा घूमे हुए हैं। और इनका फंक्शन ये होता है कि ये एनर्जी सोर्स की तरह काम करते हैं, ये एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। जब ये स्पर्म मूव करता है तो उसको एनर्जी माइटोकॉन्ड्रिया ही प्रोवाइड करती है। क्लियर? तो ये हो गया ह्यूमन स्पर्म का डायग्राम। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, write down the name of two cloning vector. Two cloning vector के नाम पूछा गया है। टू क्लोनिंग वेक्टर, इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट और फेमस है वो प्लाज्मिड, क्योंकि ये नेचुरल वेक्टर है, नेचुरल। इसी तरह से बैक्टीरियोफेज, ये भी नेचुरल वेक्टर है। इन दोनों के अलावा जितने भी वेक्टर हैं वो सब आर्टिफिशियल हैं, यानी इनसे बनाए गए हैं, वो डिराइव किए गए हैं, तो वो आर्टिफिशियल है। ये दोनों नेचुरल वेक्टर है, प्लाज्मिड और बैक्टीरियोफेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, define Down syndrome. Define Down syndrome, कि डाउन सिंड्रोम क्या होता है? Down syndrome, आप जानते हैं कि आपको हमने पढ़ाया है नॉन डिसजंक्शन ऑफ क्रोमोसोम, और इसके दो पार्ट बताए गए। एक तो ऑटोसोम हो सकता है क्योंकि दो तरह के क्रोमोसोम पाए जाते हैं, और दूसरा सेक्स क्रोमोसोम। नॉन डिसजंक्शन मतलब अगर ऑटोसोम या सेक्स क्रोमोसोम की लोकेशन बदल जाए, जो उसके एक्चुअल पोजीशन है उसके अलावा कहीं और पाए जाए, तो कोई ना कोई सिंड्रोम हो जाता है। तो वो सिंड्रोम आपको याद करना था। तो हमने बताया था कि जो ऑटोसोम है इसका एग्जाम्पल है डाउन सिंड्रोम। डाउन सिंड्रोम ये इसी का एग्जाम्पल है, क्योंकि डाउन सिंड्रोम में आप देखते हैं कि एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम हो जाता है इक्कीस पर, trisomy trisomy on twenty first chromosome. Basically आपको पता है कि तेईस पेयर में बाईस एक्स एक्स और जो वन पेयर होता है इसमें एक्स वाई या एक्स एक्स कोई भी हो सकता है। तो इस तरह से तेईस पेयर बन जाते हैं। तो यहाँ पर इक्कीस नंबर का जो क्रोमोसोम है वो एक्स एक्स है, तो दो के बजाय यहाँ पर तीन हो जाते हैं। इसी को आप नाम देते हैं ट्राइसोमी। ट्राई का मतलब ही तीन होता है। तो इक्कीस नंबर ऑफ क्रोमोसोम में एक क्रोमोसोम बढ़ जाता है जिसको आप ट्राइसोमी कहते हैं, और जिसका रिजल्ट आपको डाउन सिंड्रोम के फॉर्म में मिलता है। ये उन बच्चों में ज्यादा होता है, ऐसे चिल्ड्रेन, ऐसे बेबी जो जनरली पैंतालीस इयर्स की जो मदर हो जाती है उनकी जब डिलीवरी होती है तो उनमें इसके चांसेस ज्यादा रहते हैं डाउन सिंड्रोम होने के। इसके सिम्टम में सबसे मेन सिम्टम है इसका Mongolian appearance, appearance Mongolian appearance, sir बड़ा हो जाएगा, जबान बाहर, लार टपकती हुई, ये सारे इसके सिम्टम हैं। मेंटली रिटार्टेड होगा, मेंटली रिटार्टेड, दिमागी रूप से कमजोर होगा ये बच्चा।
तो आज के लिए इतना काफ़ी है और इसके आगे हम लोग सेकंड पार्ट में डिस्कस करेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और जो भी डाउट्स आपको लगता हो कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताएं ताकि उस डाउट को दूर किया जा सके। और इसका सेकंड पार्ट आप वेट करिएगा, एक दो दिन में आपको मिल जाएगा। Thank you for watching.